नमस्कार, डिजिटल कक्ष में आप सबका स्वागत है। राणा सांगा भाग तीन के अंतर्गत हम राणा सांगा के दिल्ली सल्तनत के साथ किस प्रकार संबंध रहे और खानवा के युद्ध से पूर्व की जो परिस्थितियाँ थीं इनकी चर्चा करेंगे। विशेष तौर से सल्तनत के शासकों से लेकर के बाबर तक के प्रारंभिक संबंधों की चर्चा करेंगे। तो जैसा राणा सांगा की नीति थी कि वो महत्वाकांक्षी शासक था और साम्राज्य विस्तार करना चाहता था, इसलिए सांगा ने दिल्ली सल्तनत को निर्बल पाकर उसके अधीनस्थ वाले मेवाड़ के निकटवर्ती भागों को अपने राज्य में मिलाना आरंभ कर दिया, जिसका विरोध सिकंदर तो न कर सका, परंतु जब दिल्ली सल्तनत की बागडोर इब्राहिम लोधी के हाथ में आई तो उसने 1517 ईस्वी में एक बड़ी सेना के साथ मेवाड़ मेवाड़ पर चढ़ाई कर दी। खातौली के मैदान में दोनों दलों की मुठभेड़ हुई, जिसमें सुल्तान अपने साथियों के साथ पराजित होकर भाग गया। उसका एक शहजादा राणा द्वारा बंदी बनाया गया, जिससे कुछ दंड लेकर राणा ने उसे छोड़ने की आज्ञा दे दी। बाबरनामा इस तरह का विवरण बाबरनामा के भाग दो पर मिलता है। दूसरे वर्ष सुल्तान ने मियाँ हुसैन तथा मियाँ माखन के साथ एक महती सेना को सांगा के विरुद्ध पहली पराजय का बदला लेने भेजा। फारसी तवारीखों में मियाँ हुसैन का इस अवसर पर राणा से मिल जाना और फिर मियाँ माखन के पत्र से सुल्तान की सेना का सहयोगी बनना आदि वर्णन लिखा है। इनमें इस युद्ध में राणा की हार होना भी उल्लिखित है, परंतु बाबर ने धौलपुर की लड़ाई में राजपूतों का विजयी होना लिखा है, जो पिछली तवारीखों की तुलना में विश्वसनीय प्रतीत होता है। वैसे तो स्थानीय साहित्य में राणा द्वारा कई बार दिल्ली, मांडू तथा गुजरात के सुल्तानों को पराजित करने का वर्णन दिया है, परंतु इसमें संदेह नहीं कि महाराणा सांगा ने इन सुल्तानों को बारी बारी से पराजित कर अपने साहस और शौर्य का परिचय दिया था। इन विजयों से उत्तरी भारत का नेतृत्व भी उसे प्राप्त हो गया। इब्राहिम की ये पराजय महाराणा की प्रतिष्ठा बढ़ाने में बड़ी सहायक बनी। वैसे तो दिल्ली सल्तनत के शासक निर्बल हो गए थे, फिर भी उनकी एक प्रतिष्ठा थी। वे देश के शासक माने जाते थे। दिल्ली के शासक को परास्त करने में, करने से राजनीतिक धुरी मेवाड़ की ओर घूम गई और सभी शक्तियाँ देशी और विदेशी सांगा की शक्ति को मान्यता देने लगी। मेवाड़ की शक्ति की यह चरम सीमा थी। राणा इन विजयों में राजपूत संगठन का नेता स्वीकार कर लिया गया था और उसके व्यक्तित्व में हिंदू शौर्य की आभा देदीप्यमान हो चली थी। बाबर और राणा सांगा के संबंधों पर भी चर्चा आवश्यक प्रतीत होती है। वैसे तो राणा सांगा ने भारतीय मुसलमानों को पराजित कर अपनी एक प्रकार की विशेष ख्याति अर्जित कर ली थी, परंतु उसे अब भारत के एक छोर से आने वाली उसके तुल्य एक साहसी और वीर सेना का मुकाबला करना था और वह थी बाबर की सेना। इस मुगल सेना नायक ने सांगा की भांति जीवन में कई उथल पुथल देखे थे। केवल अपने धैर्य और बल से उसने अपने लिए काबुल राज्य में नए राज्य की स्थापना की। छोटे से काबुल राज्य से वह संतुष्ट नहीं था। यह लोधी सामंतों से निमंत्रण पाकर भारत आया और पानीपत के मैदान में इब्राहिम को परास्त कर विजेता बना। परंतु इस विजय के उपरांत उसने देखा कि दिल्ली और आगरा की विजय उसे भारतीय राज्य का स्वामी बना सकती है। उसे ऐसी स्थिति प्राप्त करने के लिए राणा सांगा से मुठभेड़ लेनी होगी, जो उसकी बात महत्वाकांक्षी था और जिसके नेतृत्व का लोहा अफगान और भारतीय नरेश मानते थे। राजपूत राजा और रावों का तो उस पर ऐसा विश्वास था कि वह दिल्ली पर हिंदू शासन स्थापित करने की क्षमता रखता है। राजनीतिक, बौद्धिक और भावुक मान्यता से सांगा उस समय का एक ही व्यक्ति था जो बाबर का विरोध करने की योग्यता रखता था। बाबर भी भलीभांति सांगा की मानसिक और भौतिक स्थिति को पहचानता था, इसलिए उसने अफगानों की समस्या के बजाय राजपूत समस्या को पहले निपटाने का निश्चय किया। पर प्रश्न यह था कि किस बहाने सांगा से युद्ध छेड़ा जाए। उसने शीघ्र ही एक बहाना ढूंढ निकाला। उसने सांगा पर आरोप लगाया कि जैसा उसने वादा किया था कि वह अपने सैन्य बल से उसकी सहायता के लिए पानीपत की मैदान में उपस्थित नहीं हुआ। साथ ही उसने यह भी बताया कि दिल्ली और आगरा लेने पर भी सांगा के प्रस्थान का कोई नामो निशान नहीं था। इस कथन से बाबर ने राणा पर आक्रमण करना न्यायोचित बताया। सभी इतिहासकार बाबर के इस कथन को सत्य मानकर सांगा पर प्रतिज्ञा भंग का दोष लगाते हैं। लेकिन जो राजस्थानी स्रोत इसके विपरीत यह बताते हैं कि बाबर ने काबुल से राणा को कहलाया था कि वह इब्राहिम को परास्त करने में उसकी सहायता करे। उसने आश्वासन भी दिया था कि विजयी होने की हालत में दिल्ली बाबर के राज्य में रहेगा और आगरा तक राणा की राज्य की सीमा रहेगी। इस संबंध की बातचीत शिलहदी के द्वारा हुई और राणा ने भी इस प्रस्ताव की स्वीकृति भिजवा दी। इस प्रकार के पत्र व्यवहार का ब्यौरा मेवाड़ राज्य के मुख्य पुरोहित की डायरी में, डायरी से मेवाड़ के संक्षिप्त इतिहास की पांडुलिपि में उद्धृत मिला है। वैसे तो यह सूचना सीधे किसी समसामयिक पत्र में नहीं मिलती, परंतु पुरोहित जी की डायरी जो राणा के दैनिक कार्यों को लिखित करती थी और जिससे ये अंश उद्धृत हैं, असंभव नहीं दिख पड़ते। तर्क की कसौटी पर कसने से भी यह सही प्रतीत होता है कि बाबर ही राणा की सहायता अनजान देश में जाने के कारण मांग सकता है। सांगा को किस प्रकार की सहायता अपेक्षित थी, जबकि उसने इब्राहिम को तथा गुजरात और मालवा के सुल्तानों को परास्त कर दिया था। एक राजपूत की मनोवृत्ति भी इस बात पर विश्वास पैदा करती है कि वह अपनी ओर से कभी किसी विषय में आगे नहीं पड़ती। अतएव बाबर के द्वारा सांगा की सहायता की याचना करना ही युक्तिसंगत दिखाई देता है। तो अब यह प्रश्न स्वाभाविक रूप से उठता है कि अगर बाबर के प्रस्ताव पर सांगा ने स्वीकृत भेज दी थी तो फिर उसने इब्राहिम के विरुद्ध सहायता क्यों नहीं की? इसका कारण जैसा कि मेवाड़ के संक्षिप्त इतिहास में उल्लिखित है कि जब राणा के सामंतों को यह पता चला कि वह एक विदेशी को सहायता पहुंचाना चाहता है तो उन्होंने ऐसा करने से रोका। यह कहते हुए कि सांप को दूध पिलाने से क्या लाभ? राणा अपने सामंतों की बात को भला कैसे टाल सकता था? वहाँ से सांगा ने अपनी शक्ति को संगठित करना आरंभ कर दिया। उसने गागरोन से फौजें बुलाकर चित्तौड़ में इकट्ठी की और खंडार तथा रणथंभौर पर सैनिक व्यवस्था को सुदृढ़ किया। अपनी शक्ति अधिक बढ़ाने के लिए उसने चित्तौड़ से प्रस्थान किया और बयाना दुर्ग की तरफ़ बढ़ा और उसे ले लिया। मोहम्मद लोधी से भी उस समय बाबर को यहाँ से भगाने के संबंध में बातचीत की गई। सांगा ने अनेक स्थानों पर भी इस समय अधिकार स्थापित कर एक तरह से नव स्थापित मुगल सत्ता को चुनौती दी।
बयाना की लड़ाई में इस प्रकार सांगा विजयी रहा। बाबर भी इस कार्रवाई को समझ रहा था। राजपूत अफगान संगठन उसके लिए हानिकारक था, जबकि वह दृढ़ता से यहाँ मुगल सत्ता स्थापित करना चाहता था। राणा के अधिकार में आए हुए भागों से भागी हुई मुस्लिम जनता ने बाबर को अवश्य उकसा दिया हो, जिससे सांगा के विरुद्ध कदम उठाना उचित समझा। इसीलिए उसने सांगा की स्वीकृति का बहाना ढूंढकर उसे दोषी ठहराया और उसके विरुद्ध युद्ध की तैयारियाँ आरंभ कर दी। दोनों शत्रु एक दूसरे की शक्ति के परिवर्धन से भयभीत थे। दोनों का उत्तरी भारत में एक साथ रहना वैसा ही था जैसे एक म्यान में दो तलवारें। बाबर ने जब आते ही पंजाब ले लिया और वहाँ शासन व्यवस्था जमाने लगा तो सांगा के लिए यह स्थिति असह्य थी। वह संभवतः यह समझे बैठा था कि अन्य आक्रमणकारियों की भांति बाबर आएगा और लूट खसोट के बाद चल देगा, वापस चला जाएगा। परंतु उसने वे प्रयत्न करने आरंभ कर दिए जो सुदृढ़ राजव्यवस्था की स्थापना के लिए आवश्यक थे। बात तो यह थी कि उत्तरी भारत में अपने अधिकार को बनाए रखने के लिए दोनों के बीच में शत्रुता बढ़ने के मौलिक कारण राजनीतिक, धार्मिक और आर्थिक थे। सांगा और बाबर की इस देश में वही स्थिति थी जो एक दूसरे पर घात लगाए हुए शेरों की होती है। इस प्रकार दोनों महत्वाकांक्षी शासक आमने सामने थे और दोनों ही आ, अपनी सत्ता स्थापित करना चाहते थे। खानवा जो कि आगे चलकर युद्ध भूमि बना, वो खानवा की जो लड़ाई है वो इस बात का फिर फैसला करती है, जिसकी चर्चा हम आगे के व्याख्यान में करेंगे। यदि प्रारंभिक व्याख्यान में आपको इसमें कोई पूछना हो तो आप जानकारी ले सकते हैं। और साथ साथ यदि कोई जिज्ञासा है, जैसा पहले लगभग प्रत्येक व्याख्यान में ये बात स्पष्ट होती है कि आप आ, अपनी बात रखें कमेंट बॉक्स में। धन्यवाद।